निर्यात बंदी के बावजूद महाराष्ट्र की कई मंडियों में प्याज का दाम बढ़ने लगा है। फिलहाल कहीं भी दाम की पहले जैसी स्थिति नहीं है। अब किसानों को दो हजार रुपये प्रति क्विंटल तक का औसत दाम मिलने लगा है। इससे किसानों को थोड़ी राहत मिली है। आने वाले दिनों के लिए किसान थोड़े आशान्वित हुए हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि अब गिराने के सारे रास्ते सरकार अपना चुकी है। अब वो इस मामले में और हस्तक्षेप नहीं करेगी। उसके पास अब दाम गिराने का कोई घरेलू रास्ता नहीं है। ऐसे में उन्हें उम्मीद है कि आने वाले दिनों में अच्छा दाम मिलेगा। राज्य की सभी मंडियों में इस समय भाव ऊपर है। ज़्यादातर मंडियों में न्यूनतम दाम पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल के ऊपर है, जबकि अधिकतम दाम पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंचने वाला है। वहीं महाराष्ट्र प्याज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, जिसका देश के कुल उत्पादन में करीब तरतालीस फीसद की हिस्सेदारी है। ऐसे में दाम गिरने की वजह से ये वहाँ के किसानों को सबसे ज़्यादा परेशानी हुई थी। लेकिन अब सरकार के पूरा जोर लगाने के बावजूद जब दाम एक बार फिर बढ़ने लगा है तो किसानों में खुशी की लहर है। उन्हें पिछले कुछ समय से हुए नुकसान के घाटे की कुछ भरपाई इस तेजी से हो पाएगी। किसानों का कहना है कि जब उत्पादन ही कम हुआ है तो दाम तो बढ़ेगा ही। राज्य के प्याज किसानों की यह स्थिति है कि एक बार दाम इतना गिर गया था कि सरकार को उन्हें आर्थिक मदद देनी पड़ी थी। वहीं महाराष्ट्र कांदा उत्पादक संगठन के संस्थापक अध्यक्ष भारत दिगोले का कहना है कि अगर export बैन नहीं होता तो इस वक्त महाराष्ट्र के किसानों को कम से कम तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल का दाम मिल रहा होता। किसानों की लागत ही अठारह से बीस रुपये किलो यानी दो हजार रुपये क्विंटल तक पहुंच चुकी है। इसीलिए हम लोग तीन हजार रुपये न्यूनतम दाम तय करने की मांग कर रहे हैं। प्याज एक ऐसी फसल बन चुकी है जिसका दाम सरकार कभी बढ़ने नहीं देना चाहती, चुनावी सीजन में तो बिल्कुल भी नहीं, जबकि सरकार किसानों के वोट से भी बनती है। इसके बावजूद किसानों को दबाकर प्याज का दाम कम किया जाता है और उपभोक्ताओं को लाभ दिया जाता है। उसके बदले किसानों को कोई आर्थिक राहत नहीं दी जाती। फिलहाल अकोला मंडी में 1380 क्विंटल के आसपास प्याज की आवकें देखने को मिल रही हैं और वहां पर न्यूनतम दाम 1200 और अधिकतम 2300 रुपये प्रति क्विंटल पर देखा गया है। वहीं मुंबई वाशी मंडी में 12,342 क्विंटल के आसपास प्याज की आवकें देखने को मिली तो न्यूनतम दाम सोलह सौ रुपये तो अधिकतम तेईस सौ रुपये प्रति क्विंटल रहा। Bureau report, market times TV.